हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sikandar Mansuri. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं LG का 55 इंच का OLED TV G2 series. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको LG के इस टीवी के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। तो दोस्तों टाइम वेस्ट नहीं करते, चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों ये है LG के OLED TV, अलग अलग साइज़ में अवेलेबल है 55, 65 या फिर आपको अगर बड़े से बड़ा साइज़ रिक्वायरमेंट है तो मार्केट में वो भी आपको इजीली मिल जाता है दोस्तों। दोस्तों OLED TV के अंदर जो क्लैरिटी, शार्पनेस निकल के आती है वो किसी भी टीवी में नहीं निकल के आती है दोस्तों। और सबसे बड़ा एडवांटेज दोस्तों, अगर आप गेमिंग के शौकीन हैं तो इस टीवी में आप ईजिली गेम खेल सकते हो 4K resolution में। दोस्तों नॉर्मल टीवी में अगर आप गेम वगैरह खेलते हो तो आंखों पे फ़र्क पड़ता है, उसमें ब्लू लाइट काफ़ी ज़्यादा होती है। इसमें दोस्तों ब्लू लाइट भी नहीं होती है। आप कम से कम आठ घंटा भी गेमिंग गेम खेलोगे ना कंटिन्यू तो आपकी आंखों पे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो OLED TV की दोस्तों खासियत ही अलग है। दोस्तों OLED TV को किंग ऑफ टीवी कहा जाता है। इस टेक्नोलॉजी के आगे कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं आती है और वो भी फीकी पड़ जाती है दोस्तों। दोस्तों इसके OLED TV के अंदर जो क्लैरिटी है, शार्पनेस है, बहुत ही ज़्यादा निखर के आती है दोस्तों। और ये पूरी तरह तरीके से बेजल लेस होता है दोस्तों और काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत दिखता है दोस्तों। इस टीवी के अंदर अगर आप फोटो वगैरह लगा दोगे या पिक्चर लगा दोगे, फ्रेम लगा दोगे, गैलरी टाइप लगने लगेगा, मतलब इतना ज़्यादा खूबसूरत टीवी है दोस्तों। इसकी क्लैरिटी और शार्पनेस बहुत अच्छी है दोस्तों। दोस्तों LG के इस OLED TV में LG का अल्फा नाइन जन फाइव जनरेशन AI four K processor लगा है, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स में पिक्चर निकाल के देता है। अगर आप वीडियो देख रहे हो अमेजोन, नेटफ्लिक्स में या फिर आप गेमिंग खेल रहे हो, काफ़ी डिटेल्स में आपको पिक्चर दिखेगी दोस्तों। दोस्तों इस टीवी की रिफ्रेश रेट की बात करेंगे तो 120 हर्ट्ज का इसमें रिफ्रेश रेट आपको देखने को मिल जाता है। डायनामिक कलर आपको देखने को मिलेंगे इसमें। अगर आप इसमें हॉलीवुड मूवी देख रहे हो दोस्तों, इसमें आपको परफेक्ट कलर मिलेंगे, डीप ब्लैक मिलेगा आपको। और कॉन्ट्रास्ट की बात करेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त इसमें कॉन्ट्रास्ट देखने को मिल जाता है दोस्तों। दोस्तों किसी भी टीवी के लिए पिक्चर क्वालिटी के साथ साथ साउंड क्वालिटी भी बहुत मैटर करता है। अगर पिक्चर क्वालिटी बहुत अच्छी हो, साउंड क्वालिटी ना हो, तो वो टीवी दोस्तों एकदम डल लगने लगता है, ठीक है। तो दोस्तों इस टीवी के अंदर जो साउंड क्वालिटी दी है LG की AI technology, sound pro technology आती है इसमें दोस्तों आपको। और इस टीवी के अंदर दोस्तों 60 वाट का स्पीकर लगा है और 20 वाट का दोस्तों इसमें सब वूफर लगा हुआ है। यानी पिक्चर क्वालिटी के साथ साथ इसकी साउंड क्वालिटी भी बहुत ही ज़बरदस्त है दोस्तों। दोस्तों LG का ये G2 series 55 inch का टीवी आपको मार्केट में आसानी से या LG की वेबसाइट में 2,55,000 में इजीली मिल जाता है। दोस्तों गेमिंग के लिए LG के इस OLED TV में एनवीडिया का जी सिंक देखने को मिल जाएगा और AMD का फ्री सिंक इसमें आपको देखने को मिलेगा। तो गेमिंग के लिए दोस्तों ये one of the best OLED TV है। और दोस्तों LG के इस OLED TV में फ्लिकरिंग बिल्कुल भी नहीं होगी, ये फ्लिकर फ्री टीवी है। गेमिंग के लिए इस टीवी में गेमिंग का gaming optimizer and gaming dashboard दिया गया है दोस्तों।
दोस्तों LG के सभी स्मार्ट टीवी के अंदर आपको ए आई थिंक देखने को मिलेगा और LG के सभी स्मार्ट टीवी के अंदर वेब ओएस दिया हुआ है और आपको इसमें 20 प्लस कंटेंट पार्टनर मिल जाएंगे, जिसमें आपको Netflix, Amazon Prime, Hotstar, Sony Liv, Apple TV, यानी और भी बहुत कुछ, यानी से 20 से भी ज़्यादा आपको अलग-अलग एप्लीकेशन देखने को मिल जाते हैं LG के स्मार्ट टीवी में। दोस्तों LG के oled tv में आप मैक्सिमम फॉर्मेट के ऑडियो या वीडियो प्ले कर सकते हो। बहुत से टीवी में दिक्कत ये होती है कि दोस्तों के किसी किसी टीवी में ऑडियो फाइल या वीडियो फाइल सपोर्ट नहीं करती है, क्योंकि फॉर्मेट का टाइप जो होता है वो अलग-अलग होता है हर ऑडियो और वीडियो का। तो LG के सभी oled tv में अलग-अलग टाइप के मैक्सिमम टाइप के वीडियो फाइल और ऑडियो फाइल सपोर्ट करते हैं। दोस्तों अगर हम वारंटी की बात करें तो LG के oled tv पे आपको 3 साल की वारंटी मिलती है और किसी भी टीवी या किसी भी प्रोडक्ट के लिए आफ्टर सेल सर्विस बहुत मैटर करता है। तो LG की after sale servicing pan India easily available है। पैन इंडिया की बात करें या वर्ल्ड वाइज बात करेंगे, हर जगह इनकी सर्विसिंग अवेलेबल है। सर्विसिंग के साथ साथ दोस्तों किसी भी प्रोडक्ट के लिए उसका स्पेयर पार्ट बहुत मैटर करता है। अगर हमने कोई प्रोडक्ट बाय किया है और सर्विसिंग भी मिल रही है, लेकिन वो प्रोडक्ट ख़राब होने के बाद या उसमें कोई दिक्कत आती है तो इसका स्पेयर पार्ट नहीं मिल पाता है। तो इस केस में LG का ऑन मैन्युफैक्चरिंग है तो कुछ दिक्कत आती है या कोई स्पेयर पार्ट का इशू होता है तो इसके स्पेयर पार्ट भी इजीली अवेलेबल है। अगर आप स्पेयर पार्ट ऑर्डर करोगे तो उसके स्पेयर पार्ट भी फटाफट मिल जाते हैं दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने best oled tv की लिस्ट दे दी है अलग-अलग साइज में। आपको अगर बाय करना है तो बाय कर सकते हो या फिर प्राइस भी चेक कर सकते हो।
तो दोस्तों आपको LG का ये oled tv कैसा लगा, प्लीज आपकी राय मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए, मैं आपकी राय जरूर जानना चाहूंगा। दोस्तों अगर आपको अभी भी कुछ भी क्वेरी है, डाउट है, कंफ्यूजन है, मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.